पूरी दुनिया सोचती रह गई, he will not do it, he will not do it, he can not do it. Putin आया और बोला जस्ट did it. देखते ही देखते आज दूसरा दिन हो गया है of the Russian invasion on Ukraine. कहां से इतनी बड़ी हरकत हो गई, इतना बड़ा कांड हो गया और इंटरनेशनल कम्युनिटी हक्का बक्का रह गया। देखिए ये टॉपिक बहुत बड़ा है, लेकिन आज Deshbhakt में हम बहुत जल्दी से बस तीन मेन पॉइंट्स पे फोकस करना चाहते हैं, क्योंकि जो ukraine में हो रहा है, जो Russia ने किया है, उसका बेयरिंग हमारे देश पर, हम पर भी हो सकता है। सो, सबसे पहले आज हम आपको थोड़ी सी ये बताने की कोशिश करेंगे कि Putin ने इतना बड़ा कांड किया कैसे, how is he getting away with war, how is he getting away with murder. लोगों का कत्लेआम हो रहा है ukraine में और Putin को कोई घंटा फर्क नहीं पड़ रहा है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी क्या चीख चीख कर कह रही हो, ऐसा कैसे हो गया। इसका इंपैक्ट India पर कैसे हो सकता है, क्योंकि आज दुनिया में यूएसए, Russia और China तीन ही मेन पावर्स हैं, तो इसका इंपैक्ट India पर डायरेक्टली पड़ सकता है आने वाले कुछ महीनों या नेक्स्ट एक दो साल के अंदर। उसके बारे में बात करना बहुत जरूरी है। And what next of course, इस Invasion के बाद, इस ऑक्यूपेशन के बाद ukraine में, कीव में ताबड़तोड़ अभी एक्सप्लोजन्स की बात आ रही है, तो Russia को क्या रोका जा सकता है या नहीं, क्योंकि कोई वॉर तो होने वाला है नहीं, कोई गन्स और टैंक्स और प्लेन्स लेकर तो आने वाला नहीं है ukraine को बचाने के लिए, तो क्या कोई सोल्यूशन है? सबसे पहले कि Russia ऐसा कर कैसे रहा है, Putin ऐसा कर कैसे रहा है और उसको फर्क क्यों नहीं पड़ रहा है इंटरनेशनल कम्युनिटी से, जस्टिफिकेशन ऑफ the war कैसे हो रहा है। आठ very quick points. Point number one, देखिए कभी भी कोई ऐसी कंट्रोवर्सी हो और कभी भी कोई बड़ा देश हो तो उसके आसपास ऐसी टेरिटरीज होती हैं जिसका एक हिस्टोरिकल क्लेम होता है। तो अखंड Russia की अब कंस्ट्रक्शन हो रहा है, Putin अब अखंड Russia बनाना चाहते हैं, जो कि एक टाइम पे कैथरीन the great ने भी कहा था कि भाई मेरा एम्पायर इतना बड़ा है, there is no way to defend my borders but to extend them. Putin भी यही कह रहा है कि भैया देखो, एक टाइम पे हमारा देश ब्लैक सी का भी था, क्राइमिया भी था, उसमें बेलारूस भी था, बाल्टिक रीजन भी था, स्टालिन ने भी Russia को एक्सपैंड किया था, नाजीज के साथ लड़ाई की थी, और अब Putin कह रहा है कि देखिए मैं भी तो एक वैसा ही काम कर रहा हूं, अपने देश को बना रहा हूं, और मैंने ऑलरेडी क्राइमिया को 2014 में एनेक्स कर लिया था और अब 2 लाख ट्रूप्स हमने ukraine बॉर्डर पे खड़े करके रखे हैं। यूएसएसआर का टूटना एक ग्लोरी, जो रशियन एम्पायर की एक ग्लोरी था, वो उसका बुझना था। तो Putin कह रहे हैं, और Putin उस जमाने में जी रहे हैं कि यूएसएसआर की जो ग्लोरी है वो वापस आए। ये हिटलर वाली फिलॉसफी है, जब हिटलर भी जर्मनी के ग्लोरी के लिए काम कर रहे थे, बाकी एरियाज एनेक्स कर रहे थे, क्योंकि जर्मनी की प्राचीन ग्लोरी को वापस लाने की कोशिश हो रही थी। वही प्ले, वही एक्ट, वही चीज चल रहा है आज के डेट में ukraine में। As a matter of fact Putin तो कहते हैं कि दिसंबर 1991 में डिसइंटीग्रेशन ऑफ Russia जो हुआ था वो एक हिस्टोरिकल रॉन्ग है, और आज ukraine में एंटी रशियन प्रोजेक्ट चल रहा है, तो देश को बचाना है, ukraine को अटैक करना है। पॉइंट नंबर टू, अटैक क्यों करना है? क्योंकि यह सेल्फ डिफेंस है। जी हां, यह वॉर नहीं है, यह सेल्फ डिफेंस है। पूरी दुनिया को बताइए और अपने देश में चीख चीख कर बोलिए कि हमने अपने सेल्फ डिफेंस के लिए किया है, क्योंकि वहां एंटी Russia प्रोपेगेंडा चल रहा था, एंटी रशियन एक्टिविटीज चल रहे थे। एंड Putin कह रहे हैं कि भैया आर्टिकल 51 ऑफ द यूएन चार्टर कहता है कि मेरा राइट टू सेल्फ डिफेंस है। अगर मेरे ऊपर कोई अटैक बाद में करने वाला है और मैंने प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक किया है तो it is within my right to self defence. और उनका यह कहना है कि नियो नाजीज ukraine में पैदा हो रहे थे जो कि Russia के लिए खतरा बन गए थे, और इसीलिए वो चीख चीख के कह रहे हैं, यूएन में कह रहे हैं कि मैंने कोई गलत काम नहीं किया है। याद रखिए, यहां कोई छुप छुप के अटैक नहीं हो रहा है, यहां कोई मुंह नहीं छुपा रहा है, यहां इंटरनेशनल कम्युनिटी में यूएन पे खड़े होकर बोला जा रहा है कि हमने इंटरनेशनल लॉ का पालन किया है। पॉइंट नंबर थ्री, हम तो यहां मदद करना चाहते हैं। देखिए ukraine क्या-क्या कर रहा है, America के बाहों में चले जा रहा है, वेस्टर्न एलाइज के साथ NATO में जा रहा है, जबकि वहां के लोग चाहते हैं कि हम Russia के साथ रहें। और इसीलिए टेलीविजन अनाउंसमेंट में कहा है Putin ने, People Republic of Donbas has approached Russia with a request for help. वहां के लोग त्राही त्राही कर रहे हैं कि आप आइए, हमें बचाइए, Russia के साथ हम होना चाहते हैं। इसीलिए हम जा रहे हैं ukraine में डीमिलिटराइज करने के लिए, डीनाज़िफाई करने के लिए। हमने तो कहीं कहा ही नहीं हम अटैक कर रहे हैं, हम तो डीमिलिटराइजेशन ऑपरेशन के लिए गए हैं। तो ऐसे स्मार्ट वर्ड प्ले से, ऐसे स्मार्ट टैक्टिक्स से आपने एक वॉर को अगली जामा पहना दिया और बोला कि हम लोगों की मदद करने जा रहे हैं, अपनी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए, NATO हमारे दरवाजे पे आ रहा है उसको ध्यान में रखते हुए, नाजी प्रोपेगेंडा वहां हो रहा है नियो नाजीज का, उसको रोकने के लिए कर रहे हैं। और वैसे में भी ऐसा करना गलत कैसे हो सकता है जब Ukraine has historically been Russian land. अखंड Russia का एक पार्ट था, बीच में कहीं अलग हो गया, फिर उसमें उल्टे सीधे कांड हो रहे हैं, तो फिर हम उसको ठीक करने के लिए क्यों नहीं जा सकते? इसी से लिंक्ड है पॉइंट नंबर फोर। अगर ukraine हमारा हिस्सा रह चुका है, अगर ukraine में रशियंस हैं, अगर ukraine में रहने वाले रशियंस ये कह रहे हैं, Putin का कहना है कि आइए हमें बचाइए, तो फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी का यहां क्या काम है? आप बाहर रहो। इसीलिए Putin एकदम स्ट्रांगली आकर टेलीविजन पर एड्रेस देते हैं।
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
अगर आपको रशियन समझ में नहीं आती तो मैं आपको बता देता हूं कि Putin बेसिकली यही कहने की कोशिश कर रहे हैं, यह हमारा अंदर का मामला है, अगर बाहर का कोई भी दखलंदाजी देने की कोशिश करेगा तो ऐसी गांड फाड़ेंगे तुम्हारी कि तुम याद रखोगे, नानी याद दिला देंगे। Point number five, mutually assured destruction. इस एक मेन वजह से इंटरनेशनल कम्युनिटी बस देखे जा रही है, बोले जा रही है, कुछ कर नहीं पा रही है। हार्वर्ड इकोनॉमिस्ट ने एक बहुत सही चीज कहा था that basically Russia is a very big gas station, otherwise it is incredibly unimportant. लेकिन कितना इंपॉर्टेंट है ये गैस स्टेशन? हम्म, आपके नेबरहुड वाला गैस स्टेशन नहीं है। यूरोपियन यूनियन 80% अपना नेचुरल गैस इंपोर्ट करता है। And according to US Energy Information Administration, इसमें से, इस 80% में से 41% नेचुरल गैस Russia से आता है, 27% ऑफ द ऑयल इंपोर्ट्स पूरा यूरोप का आता है Russia से। अगर ये चीजें काट दी, और ये Putin भी जानते हैं अच्छे तरीके से, अगर ये गैस की सप्लाई और ऑयल की सप्लाई काट दी तो यूरोप में त्राही त्राही हो जाएगी। As a matter of fact इसका एनर्जी इंप्लीकेशन देखिए, यूएस तक, यूएस में भी gas prices three and half dollar तक चले गए हैं। इंटरनेशनल क्रूड की प्राइसेस आप जानते हैं, हमारे भी ऑयल प्राइसेस ऊपर हो जाएंगे और इसका आप इलेक्शन के बाद इसका भी खामियाजा हम सब भुगतेंगे। Russia ये जानता है, उसके ऊपर ukraine के पास second biggest known gas reserves in Europe है। नंबर वन पहले Russia था, तो नंबर वन Russia ने नंबर टू ukraine के भी रिजॉर्ट्स अभी खा लिए हैं। तो ये, ये जो गैस रिजर्व्स है इसके ऊपर untapped gas reserves one trillion cubic metre से भी ज्यादा है ukraine के पास, उसके ऊपर भी अब Russia डस कर बैठ जाएगा। इसीलिए तो यूएस जब सैंक्शन लगा भी रही है तो कह रही है देखिए हमारे ऊपर इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, माने डर डर के सैंक्शन लग रहे हैं।
To be clear, our sanctions are not designed to cause any disruption to the current flow of energy from Russia to the world.
हां, डर डर के सैंक्शन लगाए जा रहे हैं।
Our sanctions are not designed to cause any disruption to the current flow of energy from Russia to the world.
Point number six, अच्छा चलो इंटरनेशनल कम्युनिटी कुछ बोल भी दे तो कैसे, जब आपके पास इतने पावरफुल फ्रेंड्स हैं। आज दुनिया में तीन मेजर पावर्स कहा जा सकता है, America, China एंड Russia. अब Russia के साथ China ऑलरेडी इतने दिनों से हाथ मिला रहा है। अरे ये अटैक होने के बाद भी और इंटरनेशनल कॉन्डेमनेशन होने के बाद बीजिंग ने एक ल्यूकवर्म रिस्पॉन्स दिया, कहा कि अच्छा डिप्लोमेसी से कुछ करके देख लो, और उसके बाद धीरे धीरे Russia के तरफ ही हो गई। China ने कहा है कि देखिए अगर आपके पास इंटरनेशनल सैंक्शंस आते हैं तो कोई बात नहीं, हम हैं ना, we will step in. उसके ऊपर <laughs> यह भी कहा गया है कि यह Invasion क्यों कहा जा रहा है, यह प्रेजुडिस्ड ओपिनियन है। China कहती है कि इसको Invasion नहीं कहना चाहिए। उल्टा China America को ब्लेम कर रही है कि आपको क्या जरूरत थी NATO में वहां घुसने की जरूरत है, Russia के एकदम बॉर्डर पर आप अपने NATO फोर्सेस ले आते, क्यों जरूरत है आपको NATO में शामिल करने की ukraine को। तो ब्लेम उल्टा, हम्म, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। पॉइंट नंबर सेवन, चाहे हिटलर की जर्मनी हो या आज Putin की Russia हो, ये वाला इंफॉर्मेशन वॉरफेयर तब भी था वर्ल्ड वॉर में टू, और अब ये जो World War 3 के कगार पर आदमी खड़ा है अब भी है। नैरेटिव कौन बना रहा है, कंट्रोल करो नैरेटिव। उस समय गोर्बेल्स था, इस समय Putin कर रहे हैं कि देखिए हमारे साथ गलत हुआ है, हम सही काम कर रहे हैं। और अगर आप लोगों को कन्विंस नहीं कर पाते हैं तो कम से कम कंफ्यूज तो कर ही सकते हैं। आप याद रखिए Russia not only mainstream media but digital media में भी बहुत पावरफुल है। इनकी जो ट्रोल आर्मीज हैं, इन्होंने यूएस इलेक्शन में 2016 में इंटरफेयर किया था। तो अब आप सोच के देखिए कि कितने तरीके से ग्लोबल स्टेज पे Russia का प्रोपेगेंडा चल रहा है कि हम यहां Invasion नहीं कर रहे हैं, हम डीमिलिटराइजेशन कर रहे हैं, हम यहां जान माल की नुकसान नहीं होने देना चाहते हैं। कल तक तो यह मजाक हो रहा था कि Russia क्यों इन्वेड करेगा, अब आज इन्वेड करके बैठा हुआ है। ऐसे ही नैरेटिव कंट्रोल चलता रहेगा। एंड पॉइंट नंबर एट, शायद सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यह कि यह सब हुआ कैसे। इंटरनेशनल कम्युनिटी हमेशा अंडर एस्टिमेट करती है एक डिक्टेटर को, एक जेनोसाइड क्रिएटर को। हिटलर के साथ भी ऐसा ही हुआ था, किसी ने सोचा नहीं था कि हिटलर इतनी बर्बरता करेंगे। अच्छा हिटलर ने थोड़ी जगह यहां ले लिया, अच्छा थोड़ा पोलैंड यहां ले लिया, और जब तक हिटलर एकदम वर्ल्ड क्राइसिस तक नहीं बात आई तब तक किसी ने नहीं माना, इंक्लूडिंग द यूके के प्राइम मिनिस्टर चेंबरलेन। तो अब सिचुएशन ऐसी हो गई है कि Putin ने धीरे धीरे कर कर सबको शॉक कर दिया है और अब NATO कह रही है अच्छा अब हम क्या करें, अच्छा सैंक्शन करना पड़ेगा। और यूएन की तो बात ही मत करिए, यूएन तो कंडेम करने के लिए एक सेशन बैठाती है तो कहती है देखिए कितना बड़ा काम हो गया, हमने कंडेम कर दिया। उधर स्टॉक मार्केट्स हमें क्या बता रही हैं, एक दिन प्लंज करने के बाद जब वापस स्टॉक मार्केट्स अपने लेवल पर आ रही हैं धीरे धीरे, इससे स्टॉक मार्केट्स भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझ रही है कि युद्ध नहीं होगा, ना युद्ध करने की एबिलिटी है किसी के पास, सिर्फ सैंक्शन तक ही हो सकता है। और उसके लिए कहीं हद तक शायद Putin सोच रहा है कि वो तैयार है। और उधर वर्ल्ड लीडर्स उनके स्टेटमेंट्स देख लीजिए, हम देख रहे थे, हम देख रहे हैं, हम देखते रहेंगे। और इन द मीन टाइम वहां कीव के ऊपर और सारे यूक्रेनियन सिटीज के ऊपर धीरे धीरे कब्जा हो रहा है। अचंभे की बात यह है कि ये जो सारे टैक्टिक्स हैं, ये जो स्ट्रैटेजी है, यूरोप ने देखा हुआ है, हमने हिटलर के रूप में देखा हुआ है। जर्मनी ने भी ये सारे टैक्टिक्स World War 2 से पहले किए थे जो आज Putin इस्तेमाल कर रहा है। उस समय हिटलर भी बहुत सक्सेसफुल थे इंटरनेशनल कम्युनिटी को फूल करने के लिए। अगर आप मेरी बात नहीं मान रहे तो पढ़ लीजिएगा सेकेंड World War की एक पूरी समरी पढ़ लीजिए। अगर पूरी किताब भी नहीं पढ़ सकते हैं तो समरी सुन लीजिए कुकू एफएम पर, अपने टाइम पे अपने कन्वीनियंस पे सुन लीजिएगा। थोड़ा नॉलेज बढ़ाना जरूरी है क्योंकि, और खास करके हिस्ट्री का, क्योंकि हिस्ट्री रिपीट कर रहा है अपने आप को। आ, तो इसीलिए कुकू एफएम का लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है 50% डिस्काउंट कोड के साथ। थोड़ा जान लीजिए कि यूरोप में क्या हुआ था और कैसे अब वो रिपीट हो रहा है। अब आते हैं असली मुद्दे की बात। चलिए, ukraine में जो हो रहा है हो रहा है, Russia जो कर रहा है कर रहा है, हमें यहां बैठ के उसका मौज नहीं लूटना है, क्योंकि यही काम हमारे साथ भी हो सकता है और बहुत जल्दी। क्योंकि आज China Russia को सपोर्ट कर रहा है America के खिलाफ और America अपने आप को अकेला पा रहा है। कल अगर China ऐसा कोई एक्ट ऑफ अग्रेशन करेगा तो Russia उसका साथ देगा और कोई बोलने लायक नहीं रहेगा। अब ये जो सारी पॉइंट्स हमने जल्दी से डिस्कस किया था, अब इसको लगाइए आप China के रूप में। अगर China वही अखंड Russia वाला फिलॉसफी यूज करे और बोले कि ट्रेडिशनली हमारा जो जमीन था हमें वो वापस चाहिए, वही काम उसने टिबेट के साथ किया हुआ है, कल वही काम अगर वो गालवान के साथ करे, अगर वही कल, कल काम वो अरुणाचल प्रदेश के साथ करे, तब क्या होगा?
यही काम अगर वो बोले कि ये इंटरनल मैटर है, ये हमारे पुराने डिस्प्यूटेड एरियाज है, दुनिया को इसमें आने की कोई जरूरत नहीं, तब हम क्या करेंगे? म्यूचुअली अश्योर्ड डिस्ट्रक्शन का एग्जांपल ले लीजिए। कोई China के खिलाफ खड़ा होगा? इतने रिसोर्सेज हैं China के पास, इतने वैल्यूएबल मटेरियल्स हैं, मिनरल्स हैं कि चिप प्रोडक्शन दुनिया भर में बंद हो जाए अगर China अपना हाथ खींच ले। और China के पास है powerful friend in the shape of Russia. हमारे पास कौन है? हमारे लिए कौन खड़ा होगा? एंड China यह जानता है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को कितनी आसानी से फूल किया जा सकता है, क्योंकि उइगुर मुस्लिम्स की बात कर लीजिए, तिब्बत की बात कर लीजिए, ह्यूमन राइट्स की बात कर लीजिए, हर चीज में China इंटरनेशनल कम्युनिटी को फूल करते आया है और सक्सेसफुल रहा है अभी तक। तो इस पूरे Russia ukraine के मामले में हमें बैठ के बेडरूम में पॉपकॉर्न खा के देखना नहीं है ये युद्ध, ये हमारे साथ भी हो सकता है। और इसका एक ही तोड़ है कि हमें टेक्नोलॉजिकली, इकोनॉमिकली और मिलिटरीली बहुत ज्यादा और स्ट्रांग होना पड़ेगा, जिससे कोई आदमी सोचे ना कि भैया ये देखो यहां का हम ले सकते हैं, यहां का हम जमीन हथिया सकते हैं, यहां के हम सोल्जर्स मार सकते हैं। हम बैठ के सोच सकते हैं कि हम बहुत पावरफुल हैं, लेकिन गालवान के बाद, गालवान के एक साल के बाद 100 बिलियन डॉलर्स ऑफ सामान हम China से इंपोर्ट कर रहे हैं। यह दिखाता है कि हमें कितना ज्यादा और काम करना है। नॉट ओनली टेक्नोलॉजिकली अपने आप को और बेटर करना है, इकोनॉमिकली और मिलिटरीली ऑल्सो, कि हम अभी भी फॉरेन पावर्स पे डिपेंडेंट है। कहा जाता है एक रीजन है कि हम Russia के अगेंस्ट बोल नहीं पा रहे हैं क्योंकि Russia से इतना सामान मिलिटरीली हमारे पास आता है। तो ये जो हम कम्युनल पॉलिटिक्स, बीफ, हिजाब खतरे में है, अर्बन नक्सल, ये फुटकर पॉलिटिक्स जो कर रहे हैं, जब तक ये हम बंद नहीं करेंगे और सिर्फ दो चीजों के बारे में बात करेंगे कि हमारी economy खतरे में है और हमारे सरहद, हमारी सीमा खतरे में है, अगर अगले दो चार सालों तक सिर्फ इन दोनों चीजों के बारे में बात करेंगे तभी कुछ हो पाएगा। नहीं तो China सोचेगा यार देखो आपस में इतना लड़ भिड़ रहे हैं, चलो यहां भी हम थोड़ा सा अपना आइडिया आजमा लेते हैं। एक और इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा, कहा जाता है कि Putin को जब भी इंटरनल क्राइसिस लगता है, जब भी लगता है कि उनकी पॉपुलैरिटी कम हो रही है, तो वो एक युद्ध छोड़ देते हैं। As a matter of fact उनकी जो पॉपुलैरिटी बनी थी वो भी military कैंपेन से ही बनी थी। यही सेम ट्रेट हो सकता है श्री हमारे जिनपिंग, क्योंकि ये भी भाई साहब अब तो लाइफ टाइम के लिए चेयरमैन बने पड़े हुए हैं और जब भी China में कोई प्रॉब्लम होगी तो वो इधर ही गालवान के तरफ या अरुणाचल प्रदेश की तरफ देखेंगे। तो ये क्लियर एंड प्रेजेंट डेंजर है, सबको पसंद है, चाहे China हो या India हो या Russia हो, एक विक्टोरियस military लीडर जो लोगों के घर में घुस के मारे, सबको पसंद है और यही वाला पैतड़ा इस्तेमाल हो सकता है India के खिलाफ भी। Finally very quickly in the end, अब क्या हो सकता है Russia के साथ? एक बात समझ लीजिए कि युद्ध नहीं होने वाला है, कोई NATO की फोर्सेस और आर्मामेंट्स नहीं रोल इन करेंगी, टैंक्स रोल इन नहीं करेंगी, युद्ध कोई नहीं छेड़ रहा है ukraine को बचाने के लिए। ukraine तो ऑक्यूपाई हो रहा है जैसे हम ये एपिसोड रिकॉर्ड कर रहे हैं तब भी, लेकिन कुछ चीजें हो सकती हैं जिससे Russia को बाद में वापस जाना पड़े।
अब बाइडेन ने एक इंटरनेशनल कंसोर्टियम के साथ, इंटरनेशनल साथघात के साथ एक बहुत बड़ा सैंक्शन तो लागू किया है, लेकिन वो सैंक्शन क्या काफी है? वन ट्रिलियन डॉलर्स का बोला जा रहा है सैंक्शन, क्या वो काफी है? शायद नहीं। इतने तक के लिए तो शायद Russia भी ऑलरेडी तैयार है। बोला जा रहा है एक चीज जो कर सक, किया जा सकता है और जिससे बहुत ज्यादा ठेस पहुंचेगी Russia को, वो है स्विफ्ट इंटरनेशनल पेमेंट नेटवर्क। जिस ट्रांजैक्शन से, जिस सिस्टम से इंटरनेशनल पेमेंट्स होता है, 11,000 बैंकिंग ऑर्गेनाइजेशन, 5 बिलियन फाइनेंशियल मैसेजेस जिससे एक्सचेंज होती है, ट्रेड होती है, अगर आप उसको बंद कर दो, Russia को फाइनेंशियल सिस्टम से ही पूरी तरीके से निकाल दो। लेकिन इसका रिपल इफेक्ट होगा कि जो उनसे चीजें खरीदते हैं, फॉर एग्जांपल यूरोप जो उनसे गैस लेता है, ऑयल लेता है, तो वो भी बंद हो जाएगा। तो ये स्विफ्ट पेमेंट्स अभी भी ऑन है, पर्सनल सैंक्शंस अगेंस्ट Putin अभी भी नहीं लगाए गए हैं। लेकिन कुछ और न्यू एज चीजें देखी जा रही हैं। हैकर्स कलेक्टिव एनोनिमस ने बोला है that they are declaring cyber war against Russia. उन्होंने ऑलरेडी एक डीडीओएस अटैक लॉन्च किया है, which is called denial of service attack. ये एक बहुत ही बेसिक हैकिंग टेक्निक होता है जहां लोगों की वेबसाइट्स आप डिसेबल कर देते हो क्योंकि इतना ट्रैफिक आप भेजते हो, फेक ट्रैफिक उनके तरफ भेजते हो। लेकिन अगर ऐसे ही साइबर अटैक्स होते रहे, अगर Russia को every international event, every international award, every international instance से बाहर निकाल दिया जाए, तब शायद कुछ हद तक Russia को रीथिंक करना पड़ेगा। लेकिन अभी तक जहां तक लग रहा है इंटरनेशनल कम्युनिटी सिर्फ देख रही है and Putin as of now जीत रहा है। आज का हिटलर तो भैया अभी तक जीत रहा है। अगर आज के हिटलर को पुश बैक करना होगा तो पूरी दुनिया को साथ में काम करना होगा, ना सिर्फ India, ना सिर्फ यूके, ना सिर्फ यूएस, लेकिन सबको एक साथ मिलके काम करना होगा। अगर military हिस्ट्री के बारे में और दुनिया में ऐसी चीजें कैसे हुई हैं पहले उसके बारे में और भी जानना है तो पढ़िए थोड़ा सा। कुकू एफएम में ऐसी किताबें आपको बहुत सारी मिल जाएंगी, बेहतरीन दुनिया की किताबें आपको मिल सकती हैं इस ऑडियो प्लेटफॉर्म पर, जहां आप किताबें सुन सकते हैं ऑडियो बुक्स के माध्यम से, अपने कन्वीनियंस से, अपने टाइम पे। वैसे तो कुकू एफएम का एनुअल सब्सक्रिप्शन है इज फॉर रुपीज 399, लेकिन क्योंकि आपने बेल आइकॉन दबाया है, आप सबसे पहले आए हो यहां, तो first 250 Deshbhakt family members get to download and install Kuku FM at 50% off, यानी 199 रुपीस का full year access to Kuku FM आपको मिलता है। डाउनलोड लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है, डाउनलोड कोड इस्तेमाल करिए DB50, Deshbhakt 50 and get 50% off. First 250 people only, so hurry up.